नमस्कार दोस्तों, NK furniture में आपका स्वागत है। आज की इस video में हम कटर मशीन का एक स्टैंड बनाने वाले हैं, जिसकी मदद से हम तीन इंची लकड़ी को बड़े ही आसानी से चीर सकते हैं और साथ ही साथ हम इसमें ट्रिमर रूटर को फिट करके और इसको भी काम में ले सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो इस स्टैंड को हम बनाने वाले हैं अठारह एम एम प्लाई के अंदर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चार इंची के हमको पट्टे चाहिए तो हम पाँच इंची पर निशान लगाकर और कटर मशीन की मदद से चार इंची के पट्टे काट लेते हैं। ये लगभग हमने दो पीस काट लिए हैं और एक पीस हमको चाहिएगा पौने पाँच इंची का। तो हम क्या करेंगे, पौने छः इंची पर निशान लगाकर और इसमें से भी एक पीस कटिंग कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने तीनों पट्टे की कटिंग कर ली है और अब हम क्या करने वाले हैं, इसकी एक धार पहले गुनिया में कटिंग कर लेते हैं और इस स्टैंड की हाइट रखने वाले हैं हम बत्तीस इंची। तो हम इसमें से बत्तीस इंची पर निशान लगाकर और ये सारे पट्टे की कटिंग कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने आठ पीस को कटिंग कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना चार इंची वाला पट्टा है इसको नीचे रख लेंगे और जो अपने पौने पाँच इंची वाला पट्टा है इसको कीली की मदद से ऊपर से ठोक देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने चार एल को तैयार कर लिया है। दोस्तों जो अपना चार इंची वाला पट्टा है इसमें से हम दो पीस अठारह इंची का काटने वाले हैं और दो पीस चौबीस इंची का काटने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों हमने ये चारों पीस को कटिंग कर लिया है और इन चारों पीस के अंदर हम एक फ्रेम को तैयार कर लेते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, जो अठारह इंची के पीस हैं उसको अंदर की तरफ ठोकेंगे और जो चौबीस इंची वाले पीस है उसको बाहर से ठोक देंगे। तो ये जो अपना बॉक्स है वो लगभग चौबीस इंची बाई साढ़े उन्नीस का बन जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, इसका टॉप की प्लाई काटने वाले हैं। तो हम इसका टॉप भी अठारह एम एम प्लाई के अंदर काटने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चौड़ाई के अंदर इसको कटिंग कर लेते हैं और जो अपना हाइट में नाप आता है उसको गुनिया की मदद से कटिंग कर लेते हैं। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो अपना डेढ़ सौ वाला बेट आता है उसकी मदद से हम चारों साइड तीन तीन होल निकाल देते हैं, जिसकी मदद से डेढ़ इंची का जो पेच आता है वो बड़ी आसानी से इसकी मदद से फिट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम चारों साइड के होल निकाल देते हैं। तो लगभग दोस्तों हमने सारे होल निकाल लिए हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना गुर्जस करने वाला बेटा आता है उसकी मदद से हमने जहाँ जहाँ होल निकाले हैं उसके ऊपर से गुर्जस कर देते हैं। इससे होगा ये, अपन जब इसके ऊपर से पेच टाइट करेंगे तो उसका पेच का मत्था बाहर नहीं रहेगा। तो कुछ इस तरीके से हमने सारे गुर्जस कर लिए हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, इसके ऊपर से डेढ़ इंची वाले पेच टाइट करने वाले हैं। और इसके चाहते तो हम केली भी मार सकते थे, लेकिन पेच टाइट करने से ये है कि जब हम इसको खोलेंगे तो ये बड़ी आसानी से खुल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लिया है। अब दोस्तों हमको ज़रूरत पड़ेगी दो सिक्स एम एम प्लाई की, और ये दोनों प्लाई हमने एक साइज़ में काट रखी है। और इसकी साइज़ की बात करें तो ये चौदह इंची बाई बारह इंची के दो पीस हमने कटिंग कर रखे हैं। और जो अपना नाप आता है कटर मशीन का, इसको यहाँ पे सेट करके और वापस से इसका गुनिया से निशान खींच लेते हैं। और जो अपनी पुरानी वाली कटर मशीन की थल लग रखी थी इसको खोल कर और जो अपने पेच लग रखे थे उसी का निशान इसके ऊपर उतार लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने इसके तीनों निशान को उतार लिया है और वापस से हम इसके अंदर डेढ़ सूत वाले बेड से खड्डा कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इस थल के भी गुर्जस कर लिए हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, इस थल को कटर मशीन के ऊपर टाइट कर देते हैं। जो अपन ने पेच खोले थे उसी पेच को हम वापस से टाइट करने वाले हैं। और अब हम क्या करेंगे, कटर मशीन को चालू करके और इसका कटर ब्लेड बाहर निकाल देते हैं। और हमने जो 20 इंची बाई साढ़े उन्नीस का एक बॉक्स बनाया था, इसके ऊपर सही सेंटर में निशान करके और जो अपनी थल है इसका भी चारों तरफ से निशान कर लेते हैं। तो ये पेन की मदद से हमने इसके चारों निशान कर लिए हैं। और अब हम क्या करने वाले हैं, इसके बीच में से इस खड्डे को निकाल देंगे। और जो अपन ने थल का निशान किया है इससे हम लगभग सवा सवा इंची चारों तरफ बॉर्डर छोड़ने वाले हैं। तो ये इसका भी हमने निशान कर लिया है और वापस से हम कटर मशीन की मदद से इसकी कटिंग कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इसके चारों कट को निकाल लिया है और जो इसमें कॉर्नर में माल बचता है इसको हम आरी की मदद से कटिंग कर लेते हैं। तो लगभग हमने इसको कटिंग कर लिया है। और अब दोस्तों अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना रूटर मशीन आता है तो इसका लगभग एक इंची पाँच सूत नाप निकलता है। तो जो अपना बाहर वाला निशान है उससे हम एक इंची पाँच सूत पर निशान लगाकर और वापस एक पट्टी को टाइट करके और इसके अंदर हम रूटर मशीन की मदद से सवा इंची बाई सिक्स एम एम का एक पाता बना लेते हैं, जिसके अंदर अपनी जो सिक्स एम एम है वो अच्छी तरीके से फिट हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से हम चारों कॉर्नर पे रूटर मशीन की मदद से इसको निकाल लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इसके रूटर मशीन से चारों कट को निकाल लिया है और हमने इसको अच्छी तरीके से साफ भी कर लिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपनी सिक्स एम एम की थल बनाई थी उसको इसके अंदर डालकर देख लेते हैं। तो ये अच्छी तरीके से फिट हो चुकी है। अब दोस्तों हम एक गुनिया बनाने वाले हैं और इसकी हाइट रखने वाले हैं हम बाईस इंची। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर निशान पर पकड़ के कटर मशीन की मदद से कटिंग कर लेते हैं।
और इसी साइज़ से हम एक सिक्स एम एम का पीस भी कटिंग करने वाले हैं। तो जैसे कि हमने इसको दोनों को कटिंग कर लिया था, जो अपना अठारह एम एम का पीस है उसके ऊपर से सिक्स एम एम की प्लाई को ठोक देते हैं और इसके अंदर हम एक पेच भी टाइट कर देते हैं ताकि जो अपनी गुनिया है अच्छी तरीके से मजबूत हो जाए। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लिया है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमने बॉक्स बनाया था इसके चारों कॉर्नर पे डेढ़ सौ वाले बेड से हॉल कर लेते हैं ताकि जो अपना सवा इंची वाला पेच है वो इसके अंदर आराम से फिट हो जाए। तो हम क्या करेंगे, इसको उल्टा रख दिया है और जो चारों पाई हैं इसके अंदर रख देते हैं और वापस से हम सवा इंची के पेच में इन चारों पाई को अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। लगभग दोस्तों हमारी ये टेबल बनकर तैयार हो चुकी है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमने गुनिया बनाई थी उसके नीचे की तरफ से सिक्स एम एम का पीस लगाया था, तो उस पीस के हम रूटर मशीन की मदद से दोनों तरफ एक नाली बना लेते हैं जिसके अंदर जो अपना नट बोल्ट होता है वो बड़ी आसानी से फिट हो जाना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से हमने इसके दोनों तरफ नाली को बना लिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जहाँ से अपना कटर मशीन का निशान आता है उस जगह पे इसको गुनिया को सेट करके और वापस से अपना जो डेढ़ सूत वाला बिट होता है उससे इसका निशान कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने डेढ़ सूत वाले बिट से होल किया था और हमारे पास दो सूत वाला नट बोल्ट है, तो हम इसको टाइट करेंगे तो इसके अंदर चूड़ी बन जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से हमने इसकी चूड़ी बना ली है और वापस से हम इस नट बोल्ट को खोल देते हैं। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना रूटर मशीन का स्टैंड आता है उसके अंदर भी निशान करके और वापस से सोलह एम एम वाले बेट से हॉल कर देते हैं ताकि जो अपना रूटर मशीन का बेट है वो बड़े आसानी से इसके अंदर से निकल आए। तो कुछ इस तरीके से हमने तैयार कर लिया है। और वापस से जो अपने रूटर मशीन का नीचे वाला स्टैंड है इसके भी हम डेढ़ सूत वाले बेट से हॉल कर लेते हैं और वापस से इसको भी गुर्जस कर देंगे। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो अपना रूटर मशीन का स्टैंड है इसके ऊपर इस थल को रख देंगे और वापस से इसके अंदर दो पेच टाइट कर देते हैं ताकि जो अपना रूटर मशीन है वो अच्छी तरीके से फिट हो जाए। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको टाइट कर लिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, रूटर मशीन को इस स्टैंड के अंदर डालकर और जितना अपन को ऊपर चाहिए उस जगह पे इसको सेट करके और इसको टाइट कर देते हैं। और अब हम इसके अंदर इस थल को बिठा देते हैं और अपनी ये रूटर मशीन सेट हो चुकी है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमने गुनिया बनाई थी तो इस स्टैंड के ऊपर इसको रख देंगे और वापस से एक नट और वाइसर डाल के और जिस जगह पे ये सेट होती है उस जगह पे इस नट बोल्ट को अच्छी तरीके से टाइट कर देते हैं। तो ये लगभग हमने अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है और वापस से हम रूटर मशीन को चालू कर देते हैं। तो जैसे कि हमारे पास एक अठारह एम एम का पीस है, इसके अंदर हम एक इंची छोड़कर सिक्स एम एम की झिरी निकालने वाले हैं। तो हम इसके ऊपर इसको चला देते हैं। तो इस तरीके से हम इसके अंदर झिरी निकाल सकते हैं। तो देखिए हमने इसके अंदर झिरी निकाल ली है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले इस गुनिया को हटा देंगे और उसके बाद जो अपनी रूटर मशीन वाली थल है इसको बाहर निकाल देते हैं और उसके बाद जो अपनी कटर मशीन वाली थल है इसको इसके अंदर डाल देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से हमने इसके अंदर फिट कर ली है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो अपन ने गुनिया बनाई थी उसके ऊपर रख कर और जितने इंची की अपन को पट्टी चाहिए उस जगह पे सेट करके और वापस से हम इस नट बोल्ट को टाइट कर देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने टाइट कर लिया था। अब वापस से हम कटर मशीन को चालू करके और इसका लॉक कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे पास जो लकड़ी है वो 3 इंची मोटी है और हमको जो फ्रेम चाहिए वो 1.5 इंची बाई 3 इंची की चाहिए और जो हमारे पास कटर मशीन है इसमें 6 इंची का कटर ब्लेड लग जाता है। तो हमने क्या किया है, 1.5 इंची एक तरफ से कट हो जाता है और वापस से पलट देंगे तो ये 1.5 इंची और कटिंग हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से हम 3 इंची मोटी लकड़ी को बड़े ही आसानी से कटिंग कर सकते हैं। अब जैसे कि दोस्तों हमें 1 इंची बाई 1 इंची की लकड़ी कटिंग करनी है तो इसको हम जैसे जगह पे सेट करके और वापस से हम इसको कटिंग कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।